हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका mysirg.com के इस चैनल पे और मैं हूं आपका दोस्त इंस्ट्रक्टर Saurabh Shukla. आप लोग देख रहे हैं SQL की सीरीज़ और आज हम लोगों को देखना है Aggregate Functions के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं। उससे पहले मैं आपको याद दिला दूं कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन को ज़रूर देखना है, जहां पर आपको प्लेलिस्ट का लिंक भी मिलता है और नोट्स कहां से Download करना है, Assignments कहां से मिलेंगे उसका लिंक भी मिलता है और सब कुछ एब्सोल्युटली फ्री है। चलिए शुरुआत करते हैं। Aggregate Functions किसे बोलते हैं? तो कई सारे कैलकुलेशंस करने के लिए, कुछ बेसिक कैलकुलेशंस करने के लिए हमारे टेबल के डेटा के ऊपर हमारे पास कुछ फंक्शंस है और ये फंक्शंस SQL आपको प्रोवाइड करता है। इनको कैसे यूज़ करना है इनके बारे में आज हम समझने वाले हैं। तो ये है aggregate functions. So you can perform basic calculations on table data and yield a single value as a result. ये इंपॉर्टेंट बात है, single value as a result आएगा। नॉर्मली आप सेलेक्ट क्वेरी से क्या करते हो, रिकॉर्ड्स पॉपुलेट करते हो, एक रिकॉर्ड या एक से ज़्यादा रिकॉर्ड्स आ सकते हैं, लेकिन यहाँ पर रिजल्ट के रूप में एक सिंगल वैल्यू आती है। इस सिंगल वैल्यू का इस्तेमाल हम लोग कैसे करेंगे वो हम नेस्टेड क्वेरी में भी सीखेंगे जो आगे पढ़ेंगे, लेकिन फिलहाल हम इन Aggregate Functions को देख लेते हैं और इनको कैसे यूज़ करना है वो देख लेते हैं। तो कौन से हैं Aggregate Functions? ये पांच Aggregate Functions हैं, मिन, मैक्स, काउंट, सम, एवीजी मतलब एवरेज। और ये Aggregate Functions नल वैल्यूज़ को इग्नोर करते हैं। जैसे मान लीजिए कि अगर मिन आपने यूज़ करा तो इसका काम क्या है, मिनिमम वैल्यू फाइंड आउट करना। जिस कॉलम पे, जिस कॉलम की वैल्यूज़ में मिनिमम वैल्यू फाइंड आउट करनी है वो ये निकाल के देगा। बट मिनिमम वैल्यू निकालने के लिए आप ये सोचो कि उस कॉलम के अंदर जो डेटा होगा उसमें अगर नल वैल्यू हुई तो क्या होगा। तो मैं ये कह रहा हूँ कि ये नल वैल्यू को इग्नोर करता है, नल को वैल्यू की तरह ट्रीट ही नहीं कर रहा, उसको छोड़ देता है, इग्नोर कर देता है। तो अगर कहीं नल रखा है तो उसको छोड़ देगा, बाकी बचे हुए वैल्यूज़ में जो मिनिमम वैल्यू होगी वो ये रिटर्न करेगा। मैक्स ग्रेटर वैल्यू रिटर्न करेगा, सेम ही चीज़ है, ये भी नल को इग्नोर करता है। सम कैलकुलेट करता है, एडिशन करता है, सम करता है, ये भी इग्नोर करेगा नल वैल्यू को। एवरेज एवीजी फंक्शन है, ये एवरेज निकालता है और ये भी इग्नोर करेगा नल वैल्यू को। लेकिन काउंट जो है वो नल वैल्यू को इग्नोर नहीं करता है, क्योंकि यहाँ हमें रिकॉर्ड्स को काउंट करना होता है यूजुअली, तो हम इसका इस्तेमाल करते हैं, तो वो नल वैल्यू को कंसिडर करता है। ठीक है, अब इसका थोड़ा प्रैक्टिकल कर लेते हैं, प्रैक्टिकल में हमें ज़्यादा चीज़ें समझ में आती हैं। तो चलिए ये शुरुआत करते हैं प्रैक्टिकल की। सबसे पहले मुझे MySQL में लॉगिन करना होगा। तो लॉगिन करने के लिए मुझे क्या करना पड़ता है, मुझे लिखना पड़ेगा MySQL MySQL हाइफन यू, ये रूट यूज़र का नाम है, हाइफन पी लिखिए, एंटर करिए, पासवर्ड एंटर करिए, जो भी पासवर्ड आपने सेट करके रखा था। लॉगिन हो गए। स्टेटस कमांड से आपको पता चल गया कि स्टेटस क्या है। आपने शो डेटाबेसेस कमांड से पता कर लिया कौन-कौन से डेटाबेसेस हैं। सेलेक्ट कर लिया डी बी वन नाम के डेटाबेस को जो कि यहाँ लिस्ट में दिखाई दे रहा है। इसके बाद आप इसके अंदर देख सकते हैं क्या-क्या टेबल्स रखी हुई हैं। एक टेबल इसमें एम्प्लॉय नाम की है। अगर मैं सिंपली सेलेक्ट करके बताऊं सेलेक्ट स्टार फ्रॉम एम्प्लॉय, तो मुझे ये डेटा दिखाई देगा। Got it. अब इसमें देखिए एज के अंदर भी कुछ नल वैल्यूज़ रखी हुई हैं, सैलरी के अंदर भी कुछ नल वैल्यूज़ रखी हुई हैं। और अब मैं इस पे मिन फंक्शन को इस्तेमाल करके आपको बता रहा हूँ। मैं जानना चाहता हूँ मिनिमम सैलरी क्या है। तो देखिए यहाँ पर अगर मैं लिखता हूँ सेलेक्ट, और सेलेक्ट के बाद जहाँ पे आप कॉलम के नाम लिखते हैं वहाँ पे आप लिख रहे हैं मिन, ये फंक्शन, और पैरेंथेसिस में आप दे देते हैं कॉलम का नाम, फील्ड का नाम विच इज सैलरी, और उसके बाद फ्रॉम टेबल का नाम एम्प्लॉय। ठीक है, वेयर क्लॉज भी लगाया जा सकता है, पर अभी हम पहले सिंपल क्वेरी देख लेते हैं। तो यहाँ पर एक ही रिजल्ट आ रहा है, दैट इज टेन थाउजेंड। आप देख सकते हैं नल वैल्यूज़ को इग्नोर करते हुए बची हुई वैल्यूज़ में वो देख रहा है सबसे छोटी वैल्यू कौन सी है सैलरी वाले कॉलम में, तो उसे दिख रहा है ये टेन थाउजेंड। लेकिन देखो इसने सिर्फ एक वैल्यू, सिंगल वैल्यू रिटर्न करी है, उसने रिकॉर्ड नहीं रिटर्न करा है। मान लीजिए आपको ऐसा बोला जाए कि हमें आ, वो रिकॉर्ड देखना है, वो एम्प्लॉय का रिकॉर्ड देखना है जिसकी सैलरी मिनिमम है। अब अगर ऐसा कुछ पूछा जाएगा तब हम मिन फंक्शन का इस्तेमाल तो कर सकते हैं, पर मिन फंक्शन हमें रिकॉर्ड नहीं दे रहा है, सिर्फ मिनिमम सैलरी वैल्यू दे रहा है। तो अगर वो करना होगा तो उसके लिए हमें नेस्टेड क्वेरी सीखना होगा, जो कि हम आगे के लेसन में बहुत जल्दी सीखने वाले हैं। तो इस तरह की अगर क्वेरीज आपके दिमाग में आ रही होंगी तो डेफिनेटली आगे कवर होने वाली है, बिल्कुल चिंता नहीं करें, हम सब कवर करेंगे। पर फिलहाल ये सिंगल वैल्यू ही देगा, ठीक है। पर इसका इस्तेमाल ज़रूर करेंगे हम नेस्टेड क्वेरी में, सो that कि हम पूरा रिकॉर्ड भी प्रिंट करा सकें। चलिए, ये तो हो गया मिनिमम सैलरी वाला। अब मिन फंक्शन के अलावा एक मैक्स फंक्शन भी है, मैक्स फंक्शन को भी देख लेते हैं। तो सेम इसी तरीके से अगर मैं कर लूँ मिन की जगह मैक्स, तो ये मैक्सिमम सैलरी के बारे में बता देगा। आप देख सकते हैं कि सेवेंटी फाइव थाउजेंड मैक्सिमम सैलरी है यहाँ पर, तो ये शायद की है तो ये बता रहा है, ठीक। अगला फंक्शन हमारे पास है काउंट, और काउंट हम करना चाहते हैं। ओके, सो मैंने लिखा सेलेक्ट काउंट।
तो काउंट फंक्शन किसको काउंट करना चाह रहा है, आप चाहे किसी कॉलम का बोल दें या स्टार लगा दें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो सेम ही रिजल्ट देने वाला है, क्योंकि नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स काउंट आप यहाँ पर कर रहे हो। और आपने लिख दिया फ्रॉम एम्प्लॉय, तो इससे पता चल जाएगा टोटल कितने रिकॉर्ड्स हमारे पास हैं इस टेबल के अंदर। टोटल 15 रिकॉर्ड्स हैं। अच्छा, लेकिन वेयर क्लॉज के साथ ये और ज़्यादा यूज़फुल हो जाता है। मान लीजिए कि मैं यहाँ पर, अच्छा उससे पहले मैं एक और चीज़ बताता हूँ वेयर क्लॉज से पहले, कि जैसे अभी मैंने कहा था कि स्टार की जगह आपने कोई कॉलम का नाम भी लिखा होता तो, तो भी वो सेम रिजल्ट देता, नहीं, नल वैल्यूज़ को वो इग्नोर करता, क्योंकि जब हम किसी कॉलम में देखो काउंट वैसे तो नल वैल्यू को जब हमने स्टार लगाया था तो इग्नोर नहीं कर रहा था, क्योंकि उस रो में सारी वैल्यूज़ नल नहीं थी, ठीक है। पर काउंट फंक्शन को अगर मैंने एज दिया तो उसने नल वैल्यू को इग्नोर किया या काउंटिंग में शामिल नहीं करा। तो हमारे पास टोटल रिकॉर्ड्स कितने हैं ये जानना हो तो आप कॉलम का नाम मत लिखना, क्योंकि हो सकता है उसमें नल वैल्यू, तो आप हमेशा स्टार लगाना। और अगर आप किसी कॉलम का नाम देते हो तो वहाँ कितनी नल वैल्यूज, अब जैसे यहाँ पर आ, मैं अगर लिखता हूँ सपोज करो नेम, तो नेम में कोई भी नल वैल्यू नहीं थी तो वहाँ पे वो 15 दे देगा। सैलरी, सैलरी में नल वैल्यूज थी, सैलरी तो वहाँ पे भी 13 दे रहा है क्योंकि वहाँ पर भी दो नल वैल्यूज रखी हुई थी। तो ये हमें समझ में आ गया कि अगर मैं फील्ड का नाम लिखूंगा तो नल वैल्यू होने पर वो उसको काउंट नहीं करता है, अदरवाइज बाकी तो चला रहा है। तो नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स आपको कैसे देखने हैं। अब यहाँ पर मैं एक और चीज़ बता रहा हूँ कि आपको जानना है कि ऐसे कितने एम्प्लॉयज़ हैं, है ना, जिनकी एज 25 से ज़्यादा है, ठीक है। पहले तो हम लोग सारे रिकॉर्ड्स को देख लेते हैं। देखो इतने रिकॉर्ड्स हैं, अब 25 एज से ज़्यादा वाले रिकॉर्ड्स कौन-कौन से हैं। ऑब्वियसली नल को मुझे छोड़ना पड़ेगा, स्किप करना पड़ेगा, ये 10 भी छोड़ देना है और बाकी तो सारे ही आने वाले हैं। यस, तो मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ काउंट स्टार, ठीक है, काउंट स्टार और एम्प्लॉय फ्रॉम एम्प्लॉय वेयर, मैं कहना चाहता हूँ कि एज ग्रेटर देन 30 कर दूँ क्या, है ना, क्योंकि 25 के ऊपर ही है लगभग सब, एक 10 को छोड़ देते हैं, 30 कर देता हूँ, एज ग्रेटर देन 30, ठीक है। अब ज़रा ध्यान से देखिए कौन कौन से इसमें काउंट नहीं हुए होंगे। 30 से छोटे वाले कोई काउंट नहीं हुए होंगे। तो टोटल थे 15, जिसमें से आ, ये पंद्रह है, यहाँ सोलह आ रहा है, one two three four five six नहीं है एक्चुअल में, सिक्स को हमने डिलीट करा होगा पहले, इसलिए टोटल पंद्रह है। अच्छा देखिए टेन क्यों आ रहा है, क्योंकि थर्टी से बड़ी एज को ही हमें काउंट करना है। तो थर्टी से छोटे वाला कौन सा है, एक ट्वेंटी नाइन एक हो गया और टेन हो गया दो, नल वाले दो हो गए, ठीक है, और ट्वेंटी सिक्स वाला हो गया, तो टोटल पाँच हो गए। तो हमने फिफ्टीन थे टोटल, उसमें से पाँच अलग कर दिए, उसके बाद बचे दस, तो इसलिए आंसर में आ रहा है टेन। तो ऐसे कितने एम्प्लॉयज़ हैं या कितने एम्प्लॉय के रिकॉर्ड्स हैं जिनकी एज थर्टी से ज़्यादा है, काउंट करके बताइए। तो ये है तरीका काउंट करने का, ठीक है। और अगर मैंने यहाँ पर दिया होता स्टार की जगह एज, तो क्या होता, तो भी टेन आता, क्योंकि एज को ही तो हम देख रहे हैं। लेकिन अगर मैंने यहाँ पर दिया होता सैलरी, ठीक है, सैलरी, अब ध्यान दो सैलरी में दो जगह नल वैल्यू है और उन दोनों जगह पर एज की वैल्यू थर्टी से ज़्यादा है। तो देखने वाली बात है कि यहाँ पे रिजल्ट क्या आता है, यहाँ पे रिजल्ट आ रहा है एट, क्योंकि जिसमें नल वैल्यू है उसको ये देख ही नहीं रहा है, ठीक है, काउंट फंक्शन ने नल वैल्यू को देखा ही नहीं, तो उन दोनों रिकॉर्ड्स को छोड़ दो और बाकी पांच तो हम पहले ही छोड़ चुके हैं, इसलिए आ रहे हैं एट रिकॉर्ड्स। Got it. चलिए इस तरीके से आप लोग काउंट कर सकते हैं। मान लीजिए कि यहाँ पर दो रिकॉर्ड्स ऐसे होते हैं जिनमें नाम सेम होते। अभी तो ऐसा है जैसे शाहिद दो बार आ रहा है, संदीप भी दो बार आ रहा है, है ना, एंड और कोई आ रहा है, आ, मनीष आ रहा है दो बार, ठीक है। तो ये तीन रिकॉर्ड्स ऐसे हैं जो दो दो बार आ रहे हैं, जिसमें नाम दो दो बार आ रहे हैं, ठीक है। मैं चाहता हूं कि ये काउंटिंग करूं कि डिस्टिंक्ट नेम्स होने चाहिए, तो डिस्टिंक्ट नेम्स वाले एम्प्लॉयज़ कितने हैं, तो मैं लिखूंगा सेलेक्ट, ठीक है, सेलेक्ट। अब मुझे काउंट करना है तो मैंने लिखा काउंट। अगर मैं सिंपली नेम्स लिख, नेम लिखता हूं पहले फ्रॉम एम्प्लॉय, अभी मैंने क्या किया, अभी मैंने काउंट कर रहा हूं नेम्स को, तो टोटल पंद्रह नेम्स हैं, लेकिन मैं डिस्टिंक्ट नेम्स काउंट करना चाह रहा हूं, तो नेम के पहले आप लिखिए डिस्टिंक्ट, ठीक है, और आप देखिए अब ट्वेल्व आ गया, क्योंकि तीन नाम ऐसे हैं जो दो दो बार आ रहे हैं, तो उनको एक एक बार ही काउंट करेंगे तो तीन हट जाएंगे, तो बचेंगे ट्वेल्व। Got it. इसी तरीके से अब मुझे सम करना है सैलरी का, लेकिन मुझे सबकी सैलरी का सम नहीं करना है, मुझे सम करना है, पहले मैं सारे रिकॉर्ड्स दिखा दूं आपको। ये है, मुझे सैलरीज का सम करना है उन एम्प्लॉयज़ के जिनके नाम के लास्ट में एस एच आता है, जैसे रजनीश है, मनीष है, मनीष दो बार है, ठीक है, और तो कोई नहीं है। तो ये तीन नाम ऐसे हैं जिनमें लास्ट में एस एच आ रहा है, तो इनकी सैलरी का सम करना है मुझे। आप करिए, तब तक मैं यहाँ पे क्वेरी लिखता हूँ, सेलेक्ट सम और सैलरी वेयर, अच्छा फ्रॉम तो लिखा ही नहीं, फ्रॉम एम्प्लॉय वेयर नेम लाइक, और यहाँ पे वाइल्ड कार्ड यूज़ करना होगा परसेंट, और लास्ट में है S H, ending S H से होनी चाहिए। तो अब आप देख लीजिए इनकी सैलरी का सम कर लीजिए। रजनीश की सैलरी है नाइनटीन थाउजेंड, उसके बाद मनीष की सैलरी है एटीन थाउजेंड, थर्टी सेवन हो गया। उसके बाद फिर मनीष की सैलरी है सिक्सटी थाउजेंड, ठीक है, आ, और वंश भी तो है, वंश भी है, तो उसकी सैलरी हो गई ट्वेंटी टू थाउजेंड। तो कितना हो गया, सिक्सटी, सेवेंटी, एट्टी, नाइन्टी, हंड्रेड, हंड्रेड और नाइनटीन, ठीक है, one one nine triple zero, बिल्कुल सही है। ठीक है, जिन जिन के नाम में लास्ट में एस एच आ रहा था उनके सैलरी का मैंने सम करा है। अब इसी तरीके से हम एवरेज निकाल लेते हैं। अगर मान लीजिए इसी में मुझे एवरेज निकालना होता है इनकी सैलरी का, अब ये कितने रिकॉर्ड्स हैं ये जिनका हमने नाम में एस एच देखा लास्ट में, चार हैं, रजनीश, दो मनीष और एक वंश, चार हैं। तो इन चारों के सैलरी का एवरेज, मतलब इसी नंबर को फोर से डिवाइड कर देना है तो आंसर आ जाएगा। आप देखिए टू नाइन सेवन फाइव ज़ीरो आ रहा है फोर से डिवाइड करने पर, बिल्कुल सही है। तो ये एवरेज निकालने का तरीका हो गया। तो I guess ये Aggregate Functions आपको समझ में आ गए होंगे। बाकी आपने लिंक्स, इंपॉर्टेंट लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में देख ही लिए होंगे। अब आप लोग प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करना अगर आपको पसंद आ रहा है तो, आपको समझ में आ रहा है, सीखने को मिल रहा है, इस प्लेलिस्ट को आप पसंद कर रहे हो। आपको अगर नोट्स Download करना है तो आप मेरी वेबसाइट premium dot MySirg dot com पे जाके इस कोर्स को ले सकते हैं और वो एब्सोल्युटली फ्री है। नोट्स भी Download कर सकते हैं और साथ में आज ही के लेक्चर में मैं आपको असाइनमेंट भी दे रहा हूँ, तो उस असाइनमेंट को भी आप सॉल्व करिएगा, क्योंकि आगे के वीडियोस में मैं असाइनमेंट सॉल्व करके बताऊंगा। तो आपने जो आज सीखा उसकी प्रैक्टिस भी आपको करनी है, तो प्रैक्टिस के लिए असाइनमेंट ज़रूर कर लीजिएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगा। बाकी लाइक भी करिए, शेयर भी करिए, ये प्लेलिस्ट को शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि लगातार इस तरह के वीडियोस आ रहे हैं और आपसे कुछ मिस नहीं होना चाहिए। Thank you, good bye.